नमस्कार दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं DVR का Regulation Change क्योंकि बार बार हमें कंप्लेन आता है कि जैसे मोनीटर बे सही चलता है TV पे Regulation अधिक होने के कारण Unsupported लिख देता है या कुछ से कुछ प्रोलम आता है तो आज हम लोग देखेंगे कि इसका Regulation कैसे Change किया जाता है इसका Regulation Change करने के लिए हम लोग Setting खूलेंगे Setting के लिए Main Menu में जाना है Main Menu में जाने के बाद पहले Main Menu में खूल लेते हैं Setting में जाना है Setting में जाने के बाद Display में जाना है Display में जाने के बाद यह देखिए इस डिस्प्ले में ही यह रेगुलेशन है 1260-224 पर भी चल रहा है इस रेगुलेशन को हम कम से कम करके यूज कर सकते हैं किसी का रेगुलेशन हाय राता है जैसे कोई full HD TV है तो उसमें चल जाता है कोई normal TV आपका आता है तो उसमें नहीं रेगुलेशन लेता है क्योंकि उसका कम कर देंगे तो अभी हम लोग 1280 into 720 कर देता है जो की सबसे कम रेगुलेशन है एक इससे भी कम है जो 1024 और 668 है तो 720 वाला तो हर किसी में अभी चल जा रहा है तो 720 वाला पर किलिक करेंगे उसके बाद apply करके save कर देंगे यह देखिए यह आ गया यहां यह लिख भी रहा है कि आपका regulation change हो चुका है आप इसको इस तरह रखना चाहते हैं तो करें तो हम लोग कर देंगे तो यह regulation change हो गया आप ही दिखाते हैं हम आपको की regulation वहां का change हो गया होगा तो setting में फिर आना है और display में regulation में देखिए 1260 720 है इस तरह regulation हम change कर सकते हैं हम लोग अभी 1260 1024 फिर से करके apply कर देता है फिर से देखिए फिर से वह देगा कि आपका regulation change हो गया है आप इसको जारी रखना चाहते हैं तो करें यह countdown कर दिया है यह 10 सेकंड के अंदर करना रहता है 15 सेकंड के अंदर तो हम कर देता है तो automatic वह फिर से हमारा दस्टोशीद उस पे चला जाएगा देख लेता है कि फिर से setting में जाना है और display में आने के बाद यह देखिए 1260 1024 है कि वीडियो अच्छे लगए तो सब्सक्राइब करें और बहुत सब्सक्राइब करें जरूर सब्सक्राइब करें चैनल हमारे